आप मैं हूं डॉक्टर परमजीत और आप देख रहे हैं डॉक्टर एडूकेशन और आज हम बात करेंगे हर निया इसके बारे में, अजू नू सारे ही वीडियो हमारे चैनल पर अथेंटिक, वेरिफाइड होते हैं, डिर्एक्ली रैफ्रेंस होते हैं। ईवेस नैशनल मेडिकल लाइबरी से, सो हर्निया क्या होता है हर्निया हर्निया आप जो भी बोलिये हर्निया के बारे में कई confusion हैं लोग मुझते शमझते कि क्या है ये पता नहीं कि इस तरेकी की बिमारी है दवा से ठीक हो जाएगी कि नहीं कि ओपरेशन की जरुत पड़ेगी ही तो आपको आज हम समझाते हैं हरनिया क्या होता है और कैसे होता है क्यों होता है कहां कहां हो सकता है तो हर्निया बेसिकली एक पाउच है एक साक है एक ओपनिंग है जो जादतर होता है पेट या अब्डॉमिनल कैविटी में जादतर वाकी और भी कहीं कहीं हो सकता है लेकिन पेट अब्डॉमिनल कैविटी जो आपकी अब्डॉमिनल कैविटी बड़ी सी है उसके अंदर एक ल shining wall है वो पेरिटोनियम जब भी अगर माली जो उसके ऊपर जो मसल्स है मसल्स हग जगा नहीं है कई जगा मसल्स के को जोइन करने वाले फिर फाइबर जैसे के फैशिया बोलते हैं लिगमेंड बोलते हैं वैसे पेट के जहां पर मसल्स के जगा पर जहां टेंडल नहीं होते हैं फैशिया होता है वह फैशिया जो है वहां पर होता है जोइंट अब अगर इस फैशिया में या मसल्स में कहीं प युआ पारा सकता है वहां से आपके weak spot से बाहर सकता है। तो परिटौनियम बाहर आएगा तो अंदर abdominal cavity का कुछ भी चीज के साथ बाहर आ सकता है। हो सकता है, आपके अथडियां उसके साथ बाहर हो सकता है, वहां जो उसके ऊपर की fat cover है यू MENTUM filter भी सबा है। हो सकता है muscle में कोई छेद हो या weakness फट गई हो या fascia में हो और हो सकता है वहाँ पर collection बन जा है basically right so कहां कहां हो सकते है हरनिया right swelling आ जाती है तो कहां कहां आ सकती है swelling obviously देखें swelling आ सकती है एक तो आपके पेट के अंदर ही अंदर हो सकती है अंदर ही अंदर आपका जो stomach है आपका diaphragm एक muscle होती है जो पेट और lungs को divide करती है diaphragm के अंदर से नीचे स्टमक है उपर से food pipe है तो हो सकता है stomach उस food pipe वाले छेद से बाहर आ जाए और थोड़ा सा stomach जो है diaphragm के उपर आ जाए वो भी diaphragmatic हर्णिया या फिर जिससों हम कहते है hiatal हर्णिया, hiatus हर्णिया जिसे कहते है यह stomach के उपर हो यह जिसको होता है उसको फिर reflex आसानी से होगा क्योंकि वो उपर का हिस्सा खोल सा देगा और उपर आने में, खाना पीना उपर आने में बहुत आसानी हो जाएगी gastroesophageal, reflex disease, acidity, gastritis, burping, खटे डकार उसको बहुत common होगी यह होगा hiatus हर्णिया, hiatus हर्णिया पर एक different वीडियो आएगा इसके अलावा जो बहुत common हर्णिया है वो है नीचे का inguinal हर्णिया inguinal region जहाँ पर आप अपनी underweight पहनते हैं वो inguinal region है inguinal region का जो पार्ट है वहाँ पर बल्ज होता है कई लोगों को groin में जिया जिसको कहते हैं वहाँ पर होता है सबसे common हर्णिया है मेल्स में सबसे common हर्णिया है इसमें एक inguinal कानाल होता है जो आपके थाइस के साथ नीचे जाता है और scrotum में गुचता है तो कई बार वो कनाल के अंदर ही weakness हो जाती है तो कनाल के अंदर से आपके हर्णियेट हो सकते हैं आपके intestines आपका momentum वहाँ से जा सकता है हर्णियेट हो सकता है और नीचे पूरा scrotum तक आपके scrotum तक पहुच सकता है scrotum में swelling आ सकती है या वो चीज डायरेक्ट भी हो सकती है कि वो कनाल के थुरू जाने के जा कनाल फाड़ के अंदर जा है तो वो direct और indirect ये दोनों हो सकती है inguinal हर्णिया वैसी ही inguinal region groin region के नी फीमर हर्णिया जादा तर females में होता है more than men right और obviously हर्णिया हो रहा है मतलब वहां की जो covering है वहां का जो fascia है वहां का जो support system है वो weak है इसलिए छेद हो गया या gap आ गया जिसके थूरू चीजे बहार आ रही है तो ये छेद या gap कई दफा बच्पन से भी होता है जिसे जैसे क अंबलीकस वाले एरिया में आपकी धुनी है अंबलीकल एरिया में अंबलीकल हर्णिया हो सकता है अगर मालीजे बैली बटन जो है बच्पन से जब उसकी around muscles है वो सही से बन नहीं होई तो बड़े होते होते धीरे धीरे आपको हो सकता है वहां सूजन आनी लगे या पन में नहीं होती है बड़े होके आ जाती है दिखने लगती है लेकिन बड़े होके जैसे जैसे प्रेशर हुआ कॉंस्टिपेशन हुआ या कुछ भी वा प्रेशर लगाया वेट लिफ्टिंग की तब आ गई और एक चीज़े इंसीजनल हर्निया मालीजे पेट में कहीं ऑ हर्निया इसे कहते हैं इंसीजनल हर्निया अब्डामिनल सरजरी के बाद होता है अगर सरजरी आपको पास्ट में हुई है तो यह सारे हुए आपके प्रेशर बड़ेगा तो चीज बहार आएगी तो प्रेशर कब बड़ेगा जब आप वेट लिफ्ट करोगे हेवी वेट उठाओगे तो प्रेशर बढ़ेगा आप लैटरिन के टाइम या टॉइलेट्स के टाइम बहुत प्रेशर लगाओगे कॉंस्टिपिशन होगा या यूरीन में बहुत ताकत लगानी पड़ेगी प्रोस्ट्रेट प्रॉब्लम हो स्ट्रेइनिंग होगी तो पेट का प्रेशर बढ़ेगा और कोई भी ऐसी एक्टिविटी जिससे आपके इंटराइब्डॉमिनल प्रेशर बढ़े ये धिक्कत होगी हरनिया जैसे मैंने कहा दोनों तरफ हो सकती है बच्पन में हो सकती है बड़ोने के बाद हो सकती है बच्चों में इवन चिल्डरन छोटे बच्चों में भी हरनिया हो सकता है वो भी उसी वज़े से बेली बटन के वीकने जादा तर अंबली कर हरनिया बहुत कॉमन है देख बढ़ सकता है। नमबर वन मैंने बताया क्रोनिक या लॉंग टर्म कॉंस्टिबिशन आपको कबज रहती है जाधतर रहती है या आप बहुत ताकत लगाते हैं यूरीन में और मोशन में। आपको खासी जादा रहती है कफिंग या स्नीजिंग छीक बहुत जादा आती है तो भी इंटर अब्डामिनल प्रेशर बढ़ता है आपका प्रोस्टेट बढ़ा हुआ है पिशाप में बहुत ताकत लगती है वजन बहुत जादा है तो वजन उठाना भी आपका खुद का व और आभी के वज़े से स्मोकिंग करते हैं एक्जर्शन जादा करते हैं या आपकी टेस्टिस पूरी नीचे नहीं है एक टेस्टिस उपर रगी तो भी रिस्क बढ़ता है हरनिया का या फिर कंजनाइटल एक्सिस्टिक फाइबरोसिस करके बिमारी है तो या पेरिटनोनिय जा रहा है एक सूजन आ रही है किसी किसी को उसमें डिसकंफर्ट हो सकता है या दर्द हो सकता है और हो सकता है कि दर्द या डिसकंफर्ट या सूजन तभी बड़े जब आप या तो खड़े हो रहे हैं या तो स्ट्रेन करने हैं दाकत लगा रहे हैं कुछ भारी समान उठा था गया जाए तभी होता है और ज्यादतर लोग सिर्फ एक कंप्लेन लेकर आते हैं श्तों यहांपर उपर वोज देखा यह और आपका हरन्या बड़ा चैनल यहाँ और वापस नहीं कै। इसों कहते है stuck, याने के strangulated, strangulate हो जाते हैं आपके वहाँ पे bowels, याने intestines और ये strangulate पतलब वहाँ पे हो सकता है, उनके जाने वाला blood supply बंद हो जाए, because हरनिया में घुस्त हो गया, pressure लगा के लेकिन वापस नहीं आ पा रहा, वापस नहीं आ पा रहा, तो ये चीज एक kind of emergency हो जा और वहाँ पे dead tissue आना शुरू हो जा, तो फिर ये काटना पड़ सकता है आपको, वहाँ का intestine है, वो major surgery में develop हो जाएगा, तो इसलिए अगर ऐसा कुछ होता है, तो फिर आपको nausea, ulty भी आएगी, आपको kai भी आएगी, और आपका नीचे से कुछ motion भी पास नहीं होगे, कि क हरनिया के लिए क्या करेंगे, डॉक्टर के पर जाएगे, डॉक्टर क्या करेंगा, देखके बता देगा हरनिया है, बहुत simple है, आपको बोलेगा, उदर मंटी करो, खासी करो, या कहेगा, कोई चीज उठाओ, पुश करो, देखेगा हरनिया, बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ होती है, कोई-कोई पाट के हरनिया को, और अगर हमें लग रहा है बाउल्स खुश गया है, आल्ट गट गया है, तो एक स्रेय अब्डॉमेंट करके देख सकते हैं, जो अब हरनिया के करना क्या है, हरनिया हो गया है, एक ही ईलाज है उसका ऑपरेशन, सर्जरी, और कोई इल तूट जाती है, तो उस पर कोई दवाई काम नहीं करएगी, अगर आपके अब्दॉमिन में कुछ छेद हो गया है, होल हो गया है, फढ़ गया है, सकार हो गया है, टिशू फढ़ गया है, या वहां से कुछ चीछ हो गई है, तो हरुनिया तबी होगा ना और weakness है तबी होगा उसका कोई और इलाज नहीं है उस weakness को स्टिच करना पड़ेगा उस छेद को बंद करना पड़ेगा जब वो छेद को बंद करेंगे तो ही हर्डिया वापस नहीं आएगा उसको अंदर पुश करके बन कर दिया जाता है ज्यादा तर cases में stitch से काम कर हो जाता है और कई cases में stitch के बाद उसके उपर एक mesh एक जाली जैसा लगा दिया जाता है कि और वो बाहर आ ही ना पाए तो और जादा तर cases में ये बिल्कुल recovery अकर नहीं होता फिर से नहीं होता है except एक case जिसमें जादा तर possible हो सकता है recover होने का incisional हरनिया incisional हरनिया में पहले एक बर पेट में incision लगा हुआ है और वो incision में जो scar हुआ था वो ही scar फट गया था तो उसमें फिर से incision मार देने से फिर भी जादा chances होते हैं अगर आपने बीच में फिर से खांसी करी, pressure किया, heal सही से नहीं हुआ तो फिर भट सकता है so incisional हरनिया जादा तर वापस हो जाते हैं बाकी के के हरनिया हैं जाद तर cases में फिर से नहीं होते हैं प्रशे से हाराम से minor surgery से काम हो जाता है आपका लेकिन surgery obviously किसी भी प्रकार का surgery में कुछ complications सुई लगाए तो भी infection का chances होता है so inguinal region में जब हरनिया होता है उसकी जब surgery होती है तो हो सकता है कि आपके testicles जो है उसका function कुछ affect हो और हो सकता है इन्वाइनल region में जब surgery हो तो उससे groin में जाने वाली जो nurse है उसमें कुछ damage हो हो सकता है ज़्यादा तर 99% के इसमें नहीं होता damage possible complications आपको समझा रहे हैं और अगर जैसे मैंने पता है हरनिया में आपने surgery time पे नहीं कदाई और bowels अंदर घुसके फस गए strangulate हो गए तब हो सकता है कि यह बावल जो है मर चुका तो उसको काट के निकालना पड़ेगा तो फिर वो major surgery में तब्दील हो जाएगा यह बात याद रखे इसलिए अगर आपको कहीं पर भी surgeon है जो खासी के साथ या वजन उठाने के साथ बढ़ती कम होती है और किसी बरकार का हर्निया है nausea vomiting जैसे कुछ लगता है गोनाइन में इधर उदर तो जाके doctor surgeon को दिखाईए और हर्निया है तो ठीक कराईए क्या आप हर्निया prevent कर सकते हो जी हाँ आप number one अगर आपकी even abdominal cavities weak है तो आप उसको over period of time उसको strong कर सकते हो by doing proper lifting सही technique से lift करेंगे समान या वजन जिम में सही technique उसकरेंगे तो ये दिकत कम होगी वजन कम करेंगे तो भी दिकत जीसे जैसा वजन बढ़ता है उतना पेट आगे फैलेगा तो वो सब stretch होगा तो फिर gap बन सकता है तो इसलिए वजन कम करेंगे healthy रहेंगे तो फाइदा होगा high weight से वो stretch होके फट सकता है right अंदर का सारा आपका fascia covering ये बहुत ज़रूरी है constipation avoid करना ज़रूरी है किसी भी प्रकार का straining ताकत लगा के latrin या पिशाप में ताकत नहीं लगानी है वो बहुत ज़रूरी है constipation avoid करने के लिए कबज वाला हमारा constipation वाला वीडियो देखो बहुत ज़्यादा fiber बहुत ज़्यादा पानी खुब पीना है right बहुत ज़्यादा urge हो तो बिलकुल रुकना नहीं है तोरण जाके आपको अपना पास करना है motion और urine और exercise करनी है regularly बाकी का जानकरी आपको अबज़ वाले वीडियो से लो और men लोगों को आपना डॉक्टर के पास regularly जाना चाहिए कि prostate तो नहीं बड़ा हो गया अगर माली जो उनको urine में दिक्कत हो रही है बाकी के छोटी मुटी जानकरी आपको अलग वीडियो में मिलेगी हमारा एक belt वाला वीडियो आ चुका है belt वाले वीडियो से हम ने आपको बताया था कि intra-abdominal pressure बढ़ा के weight lifting belt जब use करते हैं तो intra-abdominal pressure बढ़ता है तो obviously अगर उस समय आपके आपके abdominal cavity के ऊपर की covering weak है तो हरनिया के chances बढ़ जाते हैं किसी भी प्रकार के heavy weight lifting से बढ़ जाते हैं तो belt से भी chances बढ़ जाते हैं यह हुई जानकारी आपकी हरनिया की I hope आपको सही अच्छी लगी हो लगी है तो हमें भी बताईए like button दबा के और इसको share ज़रूर करिए sharing is important knowledge सही मिलेगी तो लोगों को सही जानकारी होगी और India health literate बनेगा मैं हूँ Dr. Paranjeeb आप से मिलते रहूंगा तो इस चैनल को subscribe करके share ज़रूर करिए take care of yourself and your family and your friends stay connected and stay healthy झाल